हैपली में नरें रिकुमा स्वहिर देश्वाड़ी सार्वाहू मित्रों आज हम सब्तल एकसाइज के तहट सुच्छ व्यायाम के तहट पबन मुक्तासन स्रिंखला के तहट इसकी दस्मी कडी हम देखने जा रहे हैं इसके तहट आज हम देखने जा रहे हैं स्रोणी चक्र यानि कि हिप रोटेशन मित्रों हमारे लोवर पार्ट का परही मुख्य रोल होता है तमुख रोल होता है हमारे सरीर का संपूर्ण बजन इन ही लोवर पार्ट पर ही होते हैं और यह लोवर पार्ट और अपर पार्ट को जूड़ने का काम यही विस्ट वारा कमर वालो भाग करता है हिप पर ही हमारे बजन आते हैं तो हम आज हीप रोटेशन श्रोणी चक्र करने जा रहे हैं जिससे कि हमारे यह लूजेन होंगे अकड़न जकड़न हो जाते हैं हम जुक नहीं पाते ज़्यादा देर तक खड़े निरह पाते चल नहीं पाते इन सभी से निजात पाने के लिए आप इसे कर सकते ही तो आएए आप हमारे साथ ही किजिए इस त्रोणी चक्र को इसके लिए भी हम प्रारंभिक स्थिती में आगे अपने दोनों पैरों को बिल्कुल सीधा अपर पाट को ट्रंक को सीधा दोनों हाथ को आप चाहें तो यहाँ थोड़ा सा लीन होके आप सपोर्ट रखे और इसे बिल्कुल सीधा ऐसे रखे और अपने राइट लेग को इ कोल्ड कीजिए और इसे आप रख रिए यहाँ पर लेफ्ट थाई पर आपका इंकल आना चाहिए यहाँ रखे और राइट हैंड अपने राइट नी पर रखे और जैसा कि इसका नाम ही है मित्रों स्रोणी चक्र हिप रोटेशन तो हम डाइरेक्ट हिप को तो रोटेट करन क्लॉक्वाइज और एंटी क्लॉक्वाइज और यह मुवमेंट हमारे हिप ज्वाइंट पर जाएंगे जो कि उसे लुजन करेंगे और स्ट्रेचिंग देंगे और स्ट्रेंदनिंग करेंगे तो आइए करते हैं इसे यहाँ पकड़े रहें अपर पाट को धियान देना है इसमें कोई भी मुवमेंट नहीं होना चाहिए बिलकूर सिखिलता होनी चाहिए और स्ट्रेट होना चाहिए गर्दन आपका सीधा आँखों को बंद रख सकते हैं और यह यह से आप रखवाइज कीजिए तेन टाइम्स जब आप नीचे ले जा रहे हैं तो एक्सहेल कीजि कीजिए आप इसे मुवमेंट को देखने के लिए आप अंगुली को ऐसे निकाल के रख सकते हैं ताकि आपको रोटरी मुवमेंट यह रोटेशन जो है दिख सकता है यह यह अपर पाट को बगयर रेखिए उपर ला रहे इंहेल नीचे एक्सेल इंहेल एक्सेल यह आपका आपकर करना है जो बस अधा को फोर्स नहीं कि लगाना हाथ से एक्सरा करना है प्रैसर हाथ से प्यार को खुद नहीं होने देना हाथ से कीचे यह यह देखिए आप मुशूस कर रहे ओंगे आपके हित में मुवमेंट बहुच रहे हैं क्लोकवाइज इसी तरह नहीं से हम ए रहेगा जब हम उपर लाते हैं इंहेल नीचे ले जाते हैं एक्सेल इस तरह से रखीजिए स्ट्रोणी चक्र और फिर देखिए आपका हिप बिल्कुल लुजेन हो जारा एक्स्ट्राफाइट बर्ण हो जारे हिप से और फिर कोई भी ड्रेस आप पहां सकते हैं बगार इसी टेन टाइम्स के रिफ्टेशन को क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज को हम अब लेफ्ट हैंड से करेंगे यहां लेफ्ट अंकल को पकड़े लेफ्ट मी को यहां ट्रंक सीधा और यहां अंगली को ऐसे निकाल लिए इंडिकेटर के रुपे इस्तेमाल होगा ए पर लेंगो ज्टना बड़ा सरकल बन सके उसे ऊपर जब ला रहे हैं कोसीज किजिए चेस्ट में सटे जब मीचे ले जा रहे हैं को किजिए फिरोर में सटे इस तरह से आप रोटरी मुहमेंट इससे देते रहिए? breathing पर जरूर ध्यान दीजिये आप ध्यान दीजिये अपने awareness को कायम रखे hip joint पर ankle joint पर knee joint पर अपने breathing pattern पर मित्रों हम सुक्षपड बैयाम के तरह सथ जिस अंग के लिए जिस प्रत्यांग के लिए क्राम करते हैं उसी के बारे में सोचते हैं, इसे अब हम एंटी क्लॉक वाइट करेंगे, अगर हमें भरपूर फाइदा चाहिए, तो उसी अंग परत्यंग का हम धिखान करते हैं, और एक सकारात्मक विचार रखते हैं, कि हमारे सरीर में एक सकारात्मक उर्जा का ग्रहन हो रहा हूँ, मैं स दुरूस्ट बन रहा हूँ, इन ही सभी सकारात्मक दृष्टी के साथ, उन ही अंग उपर ध्यान रखते हुए, अपने फोकस को, अवेर्नेस को कायम रखते हुए, करेंगे, तेन टाइम्स, क्लॉक वाइज, तेन टाइम्स, एंटी क्लॉक वाइज, दोनों पैर से करके, इ मुझे उम्मीद है, आप इसका नियमित अभ्यास कीजिए, और अपने ही पेविया का लुजन कीजिए, मजबूत कीजिए, आप हमारे साथ अंत तक बने रहें, इसके लिए सब प्रेम, धन्यवाद नरेंद्र कुमार की और से.